हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर। आज हम पढ़ेंगे NCO, ठीक है ना, साइबर ओलंपियाड के बारे में पढ़ेंगे। Chapter number seven M S paint है, लेकिन इसके पहले हमें जो कन्वर्सेशन हो रही है इनको पढ़ लेंगे, समझ लेंगे। क्या होता है कन्वर्सेशन पढ़ने से कि हमें एक आइडिया मिल जाता है कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे और क्या ज़रूरी चीज़ें हैं वो एक बार डिस्कस हो जाती हैं। तो चलिए इन दोनों लोगों की कन्वर्सेशन पढ़ते हैं कि ये लोग क्या बात कर रहे हैं। Hey I know one can draw on computer but don't know how. देखिए मुझे पता है कि हम कंप्यूटर पे ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन कैसे करते हैं इस बारे में मुझे नहीं पता है। तो देखिए गर्ल क्या कहती है, no problem I know how it is done. मुझे पता है, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे पता है कि कैसे हम इस काम को करते हैं। For drawing and colouring we use M S paint. अगर हमें कलर करना है, ड्राइंग करना है, तो उसके लिए हम कौन सा यूज़ करते हैं, M S paint. Microsoft, M S का मतलब होता है माइक्रोसॉफ्ट पेंट, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर, सॉरी यहाँ पे आते हैं। This is the paint screen window. देखिए पेंट स्क्रीन जब आप खोलेंगे, पेंट खोलेंगे तो आपको इस तरीके से, इस तरीके से दिखेगा, ठीक है ना। ये ऊपर आपका जो यहाँ पे होता है ना, इसे कहते हैं टाइटल बार। क्या कहते हैं? टाइटल बार, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं। फर्स्ट नंबर पे देखिए, फर्स्ट नंबर यहाँ से देखेंगे और पढ़ना शुरू करेंगे कि क्या है यहाँ पे। देखिए फर्स्ट नंबर पे क्या लिखा हुआ है, this is title bar show the little paint palette. देखो यहाँ पे लिटिल पेंट प्लेटी आपका यहाँ पे है, ठीक है ना, और इसे क्या कहते हैं, टाइटल बार कहते हैं, ठीक है। It contains restore, move, size, minimize, maximize and close command. देखिए यहाँ पे मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज कमांड होते हैं, और साथ ही साथ यहाँ पे कुछ और भी आपके हैं, जैसे मूव करना, रिस्टोर करना, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें आपको दे रखी हैं। और ये जो फर्स्ट नंबर पे ये छोटा सा बना हुआ ना, ये इसी को कहते हैं प्लांट पेंट प्लेटी, ठीक है। चलिए सेकंड नंबर है, सेकंड नंबर आपका क्या है, ये तीनों है, तो इसका मतलब क्या हुआ, the button save, undo, redo and customize quick access tool bar. तो ये तीनों बटन किस लिए आपको दे रखे हैं, इन्हें हम कहते हैं save button, undo button, redo button, ठीक है ना, और क्विक एक्सेस टूल बार यहाँ पे होता है, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं, थर्ड नंबर। थर्ड नंबर क्या है, आप यहाँ पे देख रहे हैं ये पूरा का पूरा टैब है, ठीक है ना। ये देखिए ये पूरा यहाँ पे है थर्ड नंबर, ठीक। तो थर्ड नंबर है क्या, थर्ड नंबर आपका है the ribbon has three items on the left. तो तीन आइटम आपके कहाँ पे हैं, लेफ्ट में है। File tab, home tab, view tab. देखिए file tab, home tab, view tab, ठीक है। And the help button at the right for, ठीक है ना, और एक हेल्प बटन भी है आपके एकदम राइट साइड में। अब यहाँ पे आते हैं फ़ोन नंबर। फ़ोन नंबर आप देख रहे हैं क्या है, ये है, ठीक है ना। फ़ोन नंबर क्या है आपका, the drawing area place where you can draw and colour picture. देखिए इसके नीचे आपका पूरा का पूरा ऐसे ब्लैंक पेज रहता है, तो इसे हम जहाँ पे ड्राइंग करते हैं पूरी की पूरी, उसे हम कहते हैं क्या, ड्राइंग एरिया। क्या कहते हैं, ड्राइंग एरिया, ठीक है। चलिए अब फाइव नंबर आपका क्या है, फाइव नंबर आपका ये है, ठीक है ना। चलिए फाइव नंबर आपका क्या है, the tools group has many tools like eraser, pencil, E T C that help to draw and colour in paint. तो देखिए होता क्या है यहाँ पे कि ये कुछ टूल्स दे रखे हैं जहाँ पे आपका ड्रॉ करने के लिए पेंसिल है, कलर है, ठीक है ना, इरेजर है और ये मैग्नीफायर लेंस है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दे रखी हैं। फिर है six number, colour box help to select colour use in drawing. और देखिए सिक्स नंबर पे आपको क्या दे रखा है, कलर बॉक्स, ये है आपका सिक्स नंबर, ठीक है, ये आपका सिक्स नंबर है, यहाँ पे कलर दे रखा है आपको, ठीक है ना। तो कलर बॉक्स यहाँ से हम यूज़ करते हैं। उसके बाद है आपका मतलब किस टाइप का कलर आपको यूज़ करना है वो सारे कलर यहाँ से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर सेवन नंबर, सेवन नंबर देखिए आपका कहाँ पे है, ये है, ठीक है। तो इसमें क्या है देखिए, इसमें शेप्स हैं आपके, रेक्टेंगल, ओवल, ये कर्व लाइन है, स्लैंट लाइन है, ये सारी चीज़ें इसमें दे रखी हैं। तो सेवन में क्या है, शेप्स हैं। तो जिस शेप का आप चाहते हैं, जैसे रेक्टेंगल है, राउंडेड रेक्टेंगल है, और यहाँ पे शेप ग्रुप्स हैं पूरे के पूरे कि आपको किस तरीके के आपको शेप यहाँ पे यूज़ करना है, आप अपनी ड्राइंग में यहाँ से उसको लेके और ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका ओवरव्यू। अब हम आते हैं क्वेश्चंस पे। तो क्वेश्चन हमारा पहला एम एस पेंट। तो एम एस पेंट में पहला क्वेश्चन है, file created by paint by default saved है। देखिए जो, अ, फाइल आपकी सेव होती है पेंट में वो किस एक्सटेंशन में सेव होती है, तो ये होती है डॉट पी एन जी में। किस में होती है, डॉट पी एन जी में, ठीक है। Question number two, the part of paint window where you actually draw is known. देखिए ऐसी जगह जहाँ पेंट में जहाँ पे हम ड्रॉ करते हैं, जहाँ पे हम कुछ ड्राइंग ड्रॉ करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, ड्राइंग एरिया। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B. Third number है the tool use to draw a different kind of brush. तो डिफरेंट काइंड ऑफ ब्रश आपको कहाँ पे दिखेगा, देखिए ब्रश आपको यहाँ पे दिख रहा है। देखिए ये है आपका ओवल शेप ये लग रहा है, ठीक है। फिर ये इरेजर और ये है आपका आ, कुछ इस तरीके का अगर आपको शेप बनाना है तो ये शेप हम बना के यूज़ कर सकते हैं सेलेक्ट करके, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। Siya has perform the following steps to draw a triangle. देखिए जो सिया है उसे ट्रायंगल बनाना है तो वो किस तरीके के स्टेप्स यहाँ पे दे रखे हैं, ठीक है ना। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा, तो अगर उसे ट्रायंगल बनाना है तो सबसे पहले क्या करेगी, ट्रायंगल को सेलेक्ट करेगी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। फिर वो क्या करेगी, ड्राइंग एरिया पे जाएगी और ड्राइंग एरिया के जाने के बाद क्या करेगी, वो ट्रायंगल को क्या करेगी, ड्रैग करेगी, ठीक है। तो ये आपका बन जाएगा ट्रायंगल, ठीक है। चलिए five number, the tool use to spray colour on the images. तो स्प्रे करने के लिए हमें कौन सा कलर यूज़ करते हैं, कौन सा टूल यूज़ करते हैं, तो ये है आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। ये कलर फिल करने के लिए होता है, ठीक है ना।
और ये सेलेक्ट एरिया करने के लिए होता है, ठीक है ना, ये जो डॉटेड बना हुआ है, ठीक है, कोई चीज़ आप डिलीट करना चाहते हैं, ठीक है, तो इसके लिए ये आपका ये होता है, ठीक है। चलिए question number six, which tool following tool can be use to select portion of the image we are working with. यानी कि अगर आप कोई इमेज यूज़ कर रहे हैं, अगर आपको कोई वर्किंग, जैसे मान लीजिए इतना बड़ा इमेज है, ठीक है, तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे देखना है, तो आप इस सेलेक्टेड एरिया से देख सकते हैं, ठीक है ना, इसे सेलेक्ट भी कर सकते हो, साथ ही साथ इसको सेलेक्ट करने के बाद अगर आपने डिलीट बटन दबा दिया तो उतना पार्ट ये डिलीट भी हो जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा क्या कह रहा है, देखिए the tool the tool use to select portion of the drawing desired shape. अगर आप डिजायर्ड शेप में करना चाहते हैं, देखिए ये हमेशा रेक्टेंगुलर शेप में होगा, सॉरी स्क्वायर शेप में होगा, लेकिन आप सोच रहे हैं कि मैं ऐसे टेढ़ा सा इतना ही एरिया बस करूं, तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। ये अपने हिसाब से आप उस एरिया को सेलेक्ट कर सकते। मान लीजिए आपको इतना एरिया सेलेक्ट करना है तो आप ऐसे ऐसे करके कर लीजिए, या थोड़ा सा टेढ़ा है तो ऐसे ऐसे करके कर लीजिए, ठीक है। तो ये डिजायर्ड यानी कि आप अपने इच्छा के अनुसार इसको एडजस्ट कर सकते हैं। एट नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following can be use to erase an unwanted portion of the drawing. अगर आपको मान लीजिए कोई ऐसी चीज़ है जिसे आपको डिलीट करना है तो आप उसके लिए क्या यूज़ करेंगे, इरेजर, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। यह है आपका मैग्नीफाइंग लेंस, ठीक है, किसी चीज़ को बड़ी करके देखनी हो तो इस लेंस का यूज़ हम करते हैं। Question number nine, Riya has drawn a picture of the school having beautiful playground around it. Now she want to write a name of the school on this picture. Which tool should she use for that? तो देखिए यहाँ पे जो रिया है, रिया क्या कर रही है, उसको प्लेग्राउंड है उसके स्कूल में और वो अपने स्कूल का नाम लिखना चाहती है, जो ड्राइंग उसने किया है, तो वो कौन सा टूल यूज़ करेगी, तो वो यूज़ करेगी ऑप्शन नंबर सी। ये जो ए नाम से दिया रहता है ना यहाँ पे, इसको हम यूज़ करते हैं किसी भी चीज़ को लिखने के लिए, और इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम जानते हैं टेक्स्ट टूल के नाम से। इसके नाम से जानते हैं टेक्स्ट टूल के नाम से, ठीक है। चलिए question number ten, identify the function of, ये जो आपका टूल है इसका क्या यूज़ है, तो देखिए ये है, it is use to pick a colour from the picture to use another drawing. तो ये पिक्चर से हम क्या करते हैं, इस कलर को यूज़ करते हैं, ठीक है ना, और कहीं और ड्राइंग में इसे यूज़ करते हैं, ठीक है। चलिए इलेवन, इलेवन नंबर क्वेश्चन देखिए ये क्या है, रेक्टेंगल, और देखिए इसमें आपके सिक्स हैं तो सिक्स को हम कहते हैं हेक्सागन, और यह है ट्रायंगल, राइट एंगल ट्रायंगल है। राइट एंगल ट्रायंगल मतलब क्या है, जहाँ पे एक नाइन्टी डिग्री का एंगल बना हो, और ये है राउंडेड रेक्टेंगुलर कॉल आउट, ठीक है। तो ये बन रहा है three one four two, three one four two, three one four two आपका कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर ए, इसका आंसर हो जाएगा option number A.
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपसे पूछा गया है कि इस फिगर के हिसाब से आपको आंसर करना है, तो यहाँ पे जो एक्स है वो क्या है, ठीक है ना। तो अभी आपने पढ़ा, ठीक है, ये किस लिए यूज़ करता है। देखिए यहाँ पे फाइल मेनू पे जब जाएंगे तो आप यहाँ पे पेंट भी कर सकते हैं, सेव भी कर सकते हैं, पिक्चर को प्रिंट भी कर सकते हैं और फाइल को ओपन भी कर सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option number D, all of this, यानी कि यहाँ से हम सारे काम कर सकते हैं फाइल मेनू से। फिर यहाँ पे है द एरिया मार्क्ड वाई, दो एरिया जो यहाँ पे है वाई पे, ये क्या चीज़ है ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं क्विक एक्सेस टूल बार। क्या कहते हैं? Quick access tool bar. चलिए आगे आते हैं। देखिए क्विक एक्सेस टूल बार में क्या होता है कि यहाँ पे कुछ आपके कमांड दे रखे होते हैं जिससे आप तुरंत कोई काम कर सकते हैं, जैसे सेव, रीडू, अंडू, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपकी होती हैं। क्विक का मतलब होता है कोई काम बहुत जल्दी से हमें करना है, इसके लिए ये चीज़ें दी होती हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या है, to draw the free hand picture. तो फ्री हैंड पिक्चर के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, पेंसिल, तो यहाँ पे लिखेंगे three. To erase a part of a drawing, अगर हमें कोई, अ, जो, अ, ड्राइंग है उसका कोई पार्ट हमें डिलीट करना है तो हम ये यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर। फिर है to change the magnification for the part of the picture, अगर हमें किसी चीज़ को बड़ा करके मैग्नीफाई करके देखना है तो हम लिखेंगे option number one. To select the entire picture, अगर हमें पूरे के पूरे पिक्चर्स सेलेक्ट करना है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, उसके लिए हम यूज़ करेंगे टू, ठीक है। तो three four one two, three four one two आपका कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे आते हैं। ये आपका आइकॉन पूछा है, ये किस चीज़ का आइकॉन है, तो ये है दोस्तों पेस्ट का आइकॉन। किसका है, पेस्ट का आइकॉन। क्वेश्चन नंबर आते हैं सिक्सटीन पे, अचीवर सेक्शन के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। अब देखिए यहाँ पे हम आते हैं, क्या लिखा हुआ है, following the steps and answer the question. देखिए अब यहाँ पे हमें आंसर करना है, लिखा है set colour one as green and colour two is orange. पहला कलर हमें ऑरेंज ग्रीन करना है और दूसरा कलर हमें येलो करना है। फिर आपको एक शेप बनानी है स्टार की, तो आपने बना दिया। Select fill the colour tool, अब आप कलर टूल पे जाएंगे, ठीक है ना। कलर टूल पे आप क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। क्या सेलेक्ट करेंगे, कलर सेलेक्ट करेंगे और स्टार शेप पे आएंगे, ठीक हो गया। अब देखिए क्या लिखा है, which of the following colour would get fill in the star shape when you click the left mouse. अब देखिए मान आप स्टार पे आ गए थे, अब स्टार पे जब आप लेफ्ट बटन क्लिक करेंगे तो कौन सा कलर उस पे, मतलब स्टार के अंदर कौन सा कलर भर जाएगा, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ये भरेगा ग्रीन, क्योंकि जो कलर वन होता है वही कलर हम, वही कलर इसमें भर जाता है, ठीक है। चलिए अब सेवनटीन नंबर पढ़ते हैं। सेवनटीन नंबर क्या है, which of the following colour चलिए seventeen, which of the following colour would get fill in shape when right button click. अगर आप मान लीजिए लेफ्ट बटन क्लिक किए तो ग्रीन कलर फिल हुआ था, अगर आप राइट बटन प्रेस करेंगे तो कौन सा कलर फिल होगा, क्वेश्चन ये पूछा है, तो ये आपका होगा ऑरेंज कलर, ठीक है ना। देखिए जैसे जो कलर वन में रहता है वो आपका लेफ्ट बटन करने पे प्रेस होता है, और अगर राइट आप प्रेस करेंगे तो कलर टू में जो कलर होता है वो वहाँ पे हो जाता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पे। एटीन नंबर क्वेश्चन क्या है कि the given tool becomes grey unavailable when you select, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि अगर कोई टूल ग्रे है और आपको उसे अनअवेलेबल करना है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, ये, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं, सेलेक्ट इनकरेक्ट मैच, यहाँ पे इनकरेक्ट हमें बचाना है। To select any square और rectangular part of the picture, तो ये बिल्कुल ठीक है। अगर हमें रेक्टेंगुलर स्क्वायर शेप में किसी चीज़ को सेलेक्ट करना है तो ये टूल यूज़ करेंगे। फिर देखिए सेलेक्ट इरेगुलरली शेप्ड, यानी इरेगुलर का मतलब क्या होता है, जो अलग तरीके से हम कोई भी डिज़ायर शेप यूज़ करते हैं उसके लिए ये होगा। फिर to select the whole picture, अगर पूरी पिक्चर हमें सेलेक्ट करनी है तो क्या उसके लिए हम ये यूज़ करेंगे, नहीं, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये आपका गलत दे रखा है। To delete the selected object, अगर आपको डिलीट करना ऑब्जेक्ट तो उसके लिए हम ये बटन यूज़ करेंगे, बिल्कुल ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, आज का लास्ट क्वेश्चन, यहाँ आपको बताना है which of the following keyboard shortcut will increase the size of width of pencil tool, ठीक है ना। देखिए अगर आप पेंसिल टूल को यूज़ करना, इंक्रीज़ करना चाहते हैं कि पेंसिल आपकी बड़ी हो जाए, मोटी हो जाए, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, उसके लिए अगर आप सी टी आर एल और साथ ही साथ ये प्लस बटन आप दबा देंगे न्यू, न्यू नम पैड पे, तो क्या होगा, तो आपकी जो पेंसिल है वो बड़ी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर बी हो गया है। साथ ही साथ ये मेरा गूगल पे नंबर है, अगर आप कुछ पैसे पे करना चाहते हैं तो इस नंबर पे पे कर सकते हैं, वरना कोई बात नहीं। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।